प्रभु परमात्मा आपकी कृपा हो मुझ पर, बस रखना इतना सा ध्यान, बस रखना इतना सा ध्यान। परमपिता 24 तीर्थंकर भगवंतों के चरणों में पावन पावन वंदना। प्रत्यक्ष प्रभावी चारों दादा गुरुदेव के चरणों में कोटि कोटि वंदना। तप्त तपस्वी दीप्त मनस्वी साधुता के अगणित गुणों से अलंकृत, जिनका जीवन वैभव, जिनके व्यक्तित्व में शर्करा सी मधुरता समाहित है, जिनका आचरण स्वयं एक संदेश है, जिनका सानिध्य स्वयं एक उपदेश है, ऐसे परम तारक 36 गुण धारक खरतरगच्छ आचार्य श्री जिन पीयूष सागर सुरीश्वर जी महाराज साहब के चरणों में वंदन प्रणाम समर्पित, वंदन प्रणाम समर्पित। परम पूज्य युवा मनीषी सम्यक रत्न सागर जी महाराज साहब के चरणों में वंदन प्रणाम समर्पित। अत्र विराजित सभी साधु भगवंतों के चरणों में वंदन प्रणाम समर्पित। यहाँ पधारे सभी प्रबुद्धजनों को सादर नमन, सादर नमन। क्योंकि जब से गुरु के शरण में आई हूँ, मैंने अपने आप को पहचानना प्रारंभ कर दिया। ऐसा लग रहा था कि पहले मैं कुछ भी नहीं, कहाँ थी, किस दुनिया में थी। और सन 2022 में कोटा में पूज्य आचार्य भगवंत का चातुर्मास कोटा को प्राप्त हुआ और गुरु चातुर्मासिक चौदस, उसके पश्चात गुरु पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा से परम पूज्य सम्यक रत्न सागर जी महाराज साहब का प्रवचन सुना सदगुरु के बारे में, गुरु कैसे होने चाहिए, उनकी महिमा क्या होनी चाहिए, उनके सद्गुण क्या होने चाहिए और आप किस तरह से सच्चे भक्त, सच्चे श्रावक बन सकते हैं और किस तरह से गुरु तार सकता है। परम पूज्य सम्यक रत्न सागर जी महाराज साहब का जो प्रवचन था वो गुरु पूर्णिमा से तो शुरू हुआ था, लेकिन जब पर्युषण पर्व आया उसके पहले तक भी सदगुरु महिमा, सदगुरु गुणों पर पूरा ही प्रवचन चलता रहा। नित्य प्रतिदिन वह प्रवचन सुनने का अवसर प्राप्त हुआ और ऐसा लगता था कि गुरु की महिमा हम क्या कहें कि तिथेरा समयसूरी, यानी जहां तीर्थ नहीं है, तीर्थंकर नहीं है, और वहां पर अगर हमें 36 गुण धारक आचार्य भगवंत मिल जाते हैं तो वही एक तीर्थ बन जाता है। यानी कि हमें चलते फिरते जिन तीर्थ 36 गुण धारक आचार्य भगवंत मिले, यानी कि अगर तीर्थंकर नहीं हो तो तीर्थंकर के समान आचार्य भगवंत होते हैं, तो हमें उनकी कैसी आराधना करनी चाहिए। जब वह प्रवचन सुनती थी, दिन प्रतिदिन ऐसा लगता था कि मेरे जीवन में तो अभी ऐसी बहार आई नहीं, लेकिन जो सद्गुण होने चाहिए सद्गुरुओं के, एक एक बार आपने प्रतिदिन इतने विस्तृत चर्चा में बताया, अपने प्रवचन से बताया, अपनी जिनवाणी से बताया, तो मेरे अंदर की वो परतें खुलती गई और मुझे भगवान के रूप में मेरे सामने दिखे परम पूज्य आचार्य भगवान।
तभी से मुझे ऐसा लगा कि मुझे तो मेरे सदगुरु मिल गए हैं। मुझे जन्म जरूर दिया है मेरे माता पिता ने, मेरे सांसारिक माता पिता, लेकिन धर्म की राह मेरे धर्म पिता पूज्य आचार्य भगवंत ने ही मुझे दिखाई है। मैं क्या कहूँ पूज्य आचार्य भगवंत के, क्योंकि 36 गुण धारक ऐसे गुणी, ऐसे सद्गुणों से ओतप्रोत, उनके बारे में क्या कहूँ। लेकिन पूज्य परम आदरणीय माननीय केवल चंद जी साहब ने मुझे कहा थोड़ा सा परिचय पूज्य भगवंत के बारे में। राजीव नगरी छत्तीसगढ़, 8 दिसंबर 1962 मिक्सर सुदी बारस, आप माता जमुना देवी, पिता नेमी चंद जी पारख के कुल दीपक के रूप में आपका जन्म हुआ राजीव नगरी में। धार्मिक संस्कार, क्योंकि धार्मिक परिवार थे और वह संस्कार आपको बचपन से ही प्रारंभ हुए। आप स्कूल गए लेकिन आपका अध्ययन में, क्योंकि धर्म रूपी बीज आपको परिवार से ही मिले, माता और पिता के संस्कारों से। जन्म नाम आपका रखा गया प्रदीप पारख, और आज प्रदीप से पीयूष का ये 40 वर्ष का सफर आज हम पूज्य गुरु भगवंत के जो पुण्याई है उसका प्रतिफल हमने अभी देखा है। पालीताना में इतना बड़ा बड़ा, इतना ऐतिहासिक विलक्षण चातुर्मास और जाने कितनी क्रियाएं, धार्मिक क्रियाएं हमें देखने को मिली हैं। हम क्या कहें, उपध्यान तप, नवाणु तप, सहस्त्राब्दी वर्ष, जाने क्या अनगिनत कार्यक्रम, इतने उत्कृष्ट पुण्याई आपकी और हम सब लोग आविर्भूत हुए। आपकी दीक्षा फागुन सुदी दूज 21 फरवरी 1985, यानी फागुन सुदी दूज आज ही का दिन, और आपकी जो दीक्षा हुई थी दुर्ग नगर में, मालविया नगर में, दुर्ग की मालविया नगर जहां दादाबाड़ी, वहां पर परम पूज्य गुरुदेव उदय सागर जी महाराज साहब के वृद्ध हस्तों से हुई। आप शिष्य परम पूज्य महोदय सागर जी महाराज साहब के, और आपको दीक्षा ग्रहण की आपने परम पूज्य उदय सागर जी महाराज साहब के वृद्ध हस्तों से। आपकी जो सांसारिक बहन वो भी दीक्षित हुई परम पूज्य प्रियंकरा श्री जी महाराज साहब के नाम से अभी सभी जानते हैं। बहुत ही शांत स्वभावी, सरल स्वभावी पूज्य गुरुवर्य श्री जी को भी देखते हैं, परम पूज्य आचार्य भगवान को भी देखते हैं, सरल स्वभावी, शांत स्वभावी। हम यहाँ पर ऐसे हमारे बीच में आचार्य भगवंत हमारे समक्ष में।
दीक्षा नाम रखा मुनि पीयूष सागर, और दीक्षा के पश्चात लगभग पूरे भारत में आपने विचरण करते हुए देश देश गांव में जा जाकर जिन मंदिर के, जिन दादा बाड़ियों के अनेक जीर्णोद्धार और प्रतिष्ठा के कार्यक्रम आपने किए। पूरे गांवों में विचरण करते हुए जिन शासन की पताका को आपने फहराया। और अब समय आता है नागपुर का वह समय जहां पर आषाढ़वदी दशम यानी 11 जून 2015 को आप मुनि पीयूष सागर से बने खड़तर गच्छ आचार्य जिन पीयूष सागर सुरीश्वर जी महाराज साहब, यानी आचार्य पदवी आपको प्राप्त हुई। संघ द्वारा आचार्य पदवी की आपको कामली ओढ़ाई गई। कहां पर? नागपुर में। नागपुर की वह पावन धरा। दीक्षा आपकी जब आप, क्योंकि दीक्षा से पूर्व भी जो आपका समय था, किस तरह से आपके अंदर दीक्षा के या संयम के बीज अंकुरित हुए, तो छत्तीसगढ़ की जो महान विभूति परम पूज्य मनोहर श्री जी महाराज साहब आप शिष्य बने। क्यों? क्योंकि जो संयम का बीज था वहां से ही आपको प्राप्त हुआ। आपने गुरुवर्य के चरणों में बहुत बहुत व्यावच की और जाने कितनी विहार की सेवा दी। सेवा का गुण वहां से, और उसके पश्चात आपने परम पूज्य खरतरगच्छ आचार्य भगवंत महोदय सागर जी महाराज साहब की भी आपने खूब खूब सेवा की, और उसी का लाभ ये हुआ कि आज आप सभी के समक्ष एक खरतरगच्छ आचार्य के रूप में विख्यात हुए और हम सभी लोगों को तीर्थंकर स्वरूप में आप प्राप्त हुए हैं। बहुत सारे गांवों में विचरते विचरते लगभग 50,000 किलोमीटर की पदयात्रा आपके द्वारा करते हुए नमियुण तीर्थ, जोगी पहाड़ी तीर्थ, लब्धि निधान तीर्थ, खड़तर वसही पालीतना, अंतरिक्ष तीर्थ आदि अनेक अनेक तीर्थों की स्थापना, जीर्णोद्धार का कार्य आपकी ही प्रेरणा से किया जा रहा है। अनेकों अनेक दादाबाड़ी के भी जीर्णोद्धार की प्रेरणा आप ही के द्वारा दी जा रही है। बहुत सारे आपको अलंकरण, शासन प्रभावक, छत्तीसगढ़ श्रृंगार, संयम सारथी, मधुर भाषी, रिजु मना, बहुत से अलंकरण से आप विभूषित हुए हैं। आपका विचरण क्षेत्र छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, बंगाल, दक्षिण भारत, गुजरात, झारखंड, बिहार रहा। और आपके व्रत हस्तों से लगभग अर्धशतक दीक्षाएं आपके व्रत हस्तों से दी गईं और कई मंदिरों की, जैसे दक्षिण भारत का प्रथम 12 जिनालय, रिजु बालिका, शिखर जी, गुणायचा जी, सीतामणि, आने अनेकों अनेक 8 कल्याण भूमि, भागलपुर, रायपुर, जयपुर, नागेश्वर जी, अष्टापद तीर्थ एवं राजस्थान, गुजरात, कच्छ, मालवा, महाकौशल, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, झारखंड, बिहार, अनेकों अनेक राज्य प्रांतों में आपने तीर्थों की स्थापना या जीर्णोद्धार का कार्य किया। आपके शिष्य प्रशिष्य संपदा 40 हैं और 8 उपधान आप करवा चुके हैं अभी तक, बहुत ही बड़ी संख्या। और कई छैरी पालित संघ आपके ही सानिध्य में निकले हैं, शत्रुंजय से गिरनार जी तक, नागपुर से भद्रावती तक, सोनगढ़ से शत्रुंजय तक, दुर्ग से केवल धाम तक, धमतरी से कैवल्य धाम तक आदि अनेक अनेक छैरी पालित संघ यात्रा आपकी ही निश्रा में, आपके ही सानिध्य में निकली है। नवाणु यात्रा केवल्य धाम तीर्थ और शत्रुंजय तीर्थ आप ही के सानिध्य में, आप ही के प्रेरणा से अभी हाल ही में हमने देखा बहुत ही बड़ी संख्या में गुजरात पालीताना में नवाणु करने के लिए यात्री हमारे जो धर्म प्रेमी बंधु थे, चाहे छोटा बच्चा हो, छोटे से छोटा 5 साल 6 साल का बच्चे ने भी नवाणु करी है, मैंने देखा। और छठ यात्रा इतने आराम से गुरुदेव की आशीर्वाद से उनकी वासक्षेप में जो ताकत थी, तो वहां पर ऐसा ऐतिहासिक दृश्य देखते ही बना है। आपके बहुत सारे साहित्य आपके द्वारा सर्जित हुए हैं। कमजोर कड़ी कौन, सच्चाई छुपाने से सावधान, पर्दाफाश, आनंद घन का धनानंद, खरी खोटी, जिन मंदिर व्यवस्था निर्देशिका, अणुबस नहीं अणुव्रत सही, शत्रुंजय स्पर्शना, आदिनाथ संयम संग्राम, अमृत सरगम, आनंद सागर, गागर में सागर, अमृत झरना, अमृत मंथन, दादा गुरुदेव पूजन आदि अनेक विध साहित्यों का सृजन, संकलन और संपादन आपके वृद्ध हस्तों से किया गया। गुरु की महिमा जितनी भी कहा जाए बहुत कम है, बहुत, क्योंकि हम कहें कि हम गुरु की, और आज इतना शुभ अवसर सांचौर नगरी को ये मिला है, पूज्य आचार्य भगवंत का संयम दिवस वंदनावली का ये कार्यक्रम, क्योंकि आप देखिए हम चारित्र तो अंगीकार नहीं कर सकते, लेकिन चारित्रिक आत्मा के अगर हम संयम की अनुमोदना करते हैं तो हमारे कर्मों की निर्जरा भी होती है। हमें यही ध्यान देना है कि एक न एक दिन हमें भी ये संयम वेश हमें, क्योंकि जब उदय आएगा तब होगा, लेकिन हम मन में ध्यान तो सकते हैं। तो आज आपको और हमको ऐसे ही जुड़ना है कि किस तरह से हम अपने कर्मों की निर्जरा आज इस वंदनावली के माध्यम से कर सकें।